दोस्तों, बॉलीवुड में swara bhaskar वो औरत है, वो बदनाम औरत है जो फिल्में भी बदनाम ढंग से करती है, वही गंदी फिल्में करती है, बी ग्रेड वाली। और इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि ये किसी भी कंट्रोवर्सी में बिना राय मांगे कूद पड़ती है, जहां इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं होती है। इसे कोई नहीं पूछता है, लेकिन ये कूद पड़ती है। हालांकि ट्विटर पर ट्रेंड हो जाती है और इसी वजह से ये हर चीज़ों में कूद पड़ती है। तो आपने देखा ही होगा कि सुअर जो होता है वो कहीं भी गंदगी में मुंह डाल लेता है, तो यही हाल swara bhaskar का भी है। ये किसी भी गंदगी में, किसी भी कंट्रोवर्सी में मुंह डाल लेती है। तो कहानी यहाँ पर यह है swara bhaskar की कि अभी आपने देखा होगा कि वो जो आ, कोई तो फिल्म मेकर है, लीना मणिक मेला पेला, क्या पता नहीं क्या नाम है उसका, तो उसने काली माँ की एक तस्वीर अपनी डॉक्यूमेंट्री वाली शेयर की थी, जिसमें काली माँ सिगरेट पीते हुए और एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी का झंडा लेकर नजर आई थी, जिसके बाद काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई। उसके बाद भी वो नहीं मानी तो भगवान शिव और पार्वती की सिगरेट पीते हुए तस्वीर उसने शेयर कर दी है। तो उसे इन सब चीज़ों में मज़ा आ रहा है और ये उसे समर्थन मिल रहा है हमारे देश के वामपंथी लोगों का, कांग्रेस पार्टी का, टीएमसी का। तो ये लोग कुछ नहीं बोल रहे हैं इस मामले में। और टीएमसी की जो महुआ मोइत्रा है, महुआ मोइत्रा ने ये कहा कि माँ काली मांस खाने वाली और शराब पीने वाली देवी है, तो इसमें गलत क्या है, उसने दिखा दिया। तो हालांकि टीएमसी पार्टी जो है वो बोल रही है कि ये महुआ मोइत्रा का खुद का बयान है, इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। लेकिन किसी ने जब ममता बनर्जी के ऊपर कुछ ऐसी ही पेंटिंग बनाई थी, तब पूरी टीएमसी पार्टी खड़ी हो गई थी। और अब देखिए कि महुआ मोइत्रा ने बोला है तो ये उनका खुद का निजी बयान है। खैर, ये राजनीतिक चीज़ें हैं, राजनीति में ऐसे ही चलती रहती है। जब खुद के ऊपर आरोप लगते हैं तो इसी तरह से लोग पल्ला झाड़ लेते हैं। लेकिन महुआ मोइत्रा के बयान को सही ठहराते हुए swara bhaskar बोल रही है कि महुआ मोइत्रा ने कुछ भी गलत नहीं बोला है, जो भी बोला है सही बोला है, मैं उसका पूर्ण समर्थन करती हूँ। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जो swara bhaskar अभी काली माता के पोस्टर पर समर्थन करते हुए नजर आ रही है कि ये सही है, अभी कुछ दिन पहले जब नुपुर शर्मा ने जो बयान दिया था टीवी डिबेट में मोहम्मद पैगंबर के ऊपर, तो उस चीज को लेकर swara bhaskar ने कहा था कि ये गलत है। गलत तो हम भी कह रहे हैं कि जो भी किसी भी धर्म के खिलाफ कुछ भी गलत बोला जाएगा तो वो गलत ही है। किसी भी धर्म के खिलाफ गलत मत बोलिए आप, वरना अननेसेसरी कंट्रोवर्सी में पड़ेंगे, विवाद होगा। और किसी भी धर्म के खिलाफ, किसी भी जाति के खिलाफ गलत बोलना ही क्यों, ऐसी जरूरत ही क्या आन पड़ती है कि आपको किसी भी धर्म के खिलाफ गलत बोलना पड़े।
पॉपुलैरिटी चाहिए तो अच्छे काम कीजिए। किसी भी धर्म के ऊपर गंदगी उछाल कर जिसकी पूजा करते हैं वो लोग, चाहे हिंदू धर्म हो, मुस्लिम धर्म हो, क्रिश्चियन धर्म हो, कोई भी धर्म हो, किसी भी धर्म के ऊपर गलत मत बोलिए, क्योंकि ये देश में अननेसेसरी कंट्रोवर्सी क्रिएट करती है, जिसके चलते बड़े लोग तो बोलकर निकल जाते हैं, पॉलिटिशियंस बोलकर निकल जाते हैं, सेलिब्रिटीज बोलकर निकल जाते हैं। मौत किसकी होती है? आम इंसान की मौत होती है। आम इंसान एक दूसरे से नफरत करने लगता है, जो कि बिल्कुल भी गलत है। और ये धर्म के नाम पर जब तक चीज़ें होती रहेगी ये बंद नहीं होने वाली है। आम इंसान ही मरने वाला है। कभी किसी पॉलिटिशियंस को मरते हुए देखा है किसी भी चीज़ में? कोई पॉलिटिशियंस नहीं मरता है, कोई नेता नहीं मरता है, कोई सेलिब्रिटी नहीं मरता है। मरता है तो सिर्फ आम इंसान मरता है। तो swara bhaskar जैसे लोगों को अगर एक चीज़ का समर्थन कर रहे हो कि ये गलत है तो उस चीज़ का भी समर्थन करना चाहिए, ना कि एक चीज़ को सही बताओ और दूसरे चीज़ को गलत बता दो। आप दूसरे चीज़ को गलत इसलिए समर्थन कर रही हो क्योंकि आप किसी पर्टिकुलर पार्टी से आपका तालमेल नहीं बैठता है। किसी पार्टी से तालमेल नहीं बैठता है तो आप उसके समर्थन में कुछ भी गलत सपोर्ट मत करो। ये swara bhaskar जैसे लोगों को समझना चाहिए कि अननेसेसरी कंट्रोवर्सी क्रिएट करके कोई फायदा नहीं, क्योंकि नफरत वाली चीज़ें बहुत हो गई है, बहुत ज़्यादा हो गई है। लोग सोशल मीडिया पर कुछ भी बोलने से डरने लगे हैं, तो इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए। किसी भी धर्म के खिलाफ मत बोलो भाई।